Good morning students. In last video you learned about multiplication, right? आप लोगों का मल्टीप्लिकेशन हो गया है। अगर बेटा आपने अच्छे से मल्टीप्लिकेशन किया है तभी ही आप लोग ये डिवीजन कर पाओगे। Okay, so let's do the division. Before we start the exercise, I want to explain some terms. First is a divisor. What is the meaning of divisor? Divisor means that is the number, जिस ये एक नंबर है जिसे सपोज हम डिवाइड कर रहे हैं 64 को 4 से। ओके, तो आप 64 को 4 से डिवाइड कर रहे हो, it means 4 is your divisor. जो नंबर किसी को डिवाइड करता है उस, उसको बोला जाता है डिवाइजर। ओके, जिस नंबर को आप डिवाइड कर रहे हो that is your dividend. Okay, suppose आपने 64 डिवाइडेड बाय 4 किया, so 4 is your divisor and 64 that is your dividend. और ऊपर के पोर्शन में जो आपको नंबर मिलेगा, इट मीन्स जो आपको आंसर मिलेगा दैट इज योर क्वोशंट, और लास्ट में जो बच जाएगा that is your remainder. Okay, now see the exercise number 13। Exercise number 13 में यहाँ पे आपको 15 सम्स दिए हैं that you have to do in your notebook. यहाँ पे आपको 2 डिजिट और 3 डिजिट से आपको डिवाइड करना है। तो अगर आप लोगों को 3 डिजिट आ जाएगा तो 2 डिजिट से आप इजीली कर पाओगे। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक 3 डिजिट वाला यानी कि क्वेश्चन नंबर जो 11 है वो यहाँ पे मैंने सोल्व करके रखा है, हम उसको पहले देखेंगे, right. Okay, see this is the question number 11। Okay, यहाँ पे साइड में ही मैंने डिवाइजर, डिविडेंड, क्वोशंट और रिमाइंडर सब कुछ मैंने लिख कर रखा है। तो आपको भी अपने नोटबुक में ऐसे परफेक्टली ही लिखना है। ओके, यहाँ पे देखिए जो सबसे पहले डिवाइजर है वो है सिक्स फोर टू, राइट। मतलब जिस नंबर से आप उसको डिवाइड कर रहे हो 642, दैट इज योर डिवाइजर। ओके, फिर उसके अंदर का, का जो नंबर है, जिस नंबर को आप डिवाइड कर रहे हो, राइट, मतलब जो यहाँ ये वाला जो नंबर है दैट इज योर डिविडेंड। ऊपर के भाग में जो आपको मिलेगा दैट इज योर क्वोशंट, और लास्ट में जो आपको मिलेगा जो बचा हुआ भाग है that is your remainder. Okay, let's start. कैसे डिवाइड करोगे? तो सबसे पहले आपको पहले अगर ये 3 डिजिट है तो सामने भी कम से कम 3 डिजिट आपको लेने हैं, राइट। आपको चेक करना है कि ये 642 है वो 693 से बड़ा है या छोटा। ओके, तो यहाँ पे 693 that is the bigger number, right. तो आप 642 वन जा 642 करोगे, जाहिर सी बात है 642 टू जा तो इतना पास में नहीं आएगा, राइट। तो हम किससे पहले डिवाइड कर रहे हैं? 1 से।
सिक्स फोर्टी टू वन जा सिक्स फोर्टी टू। तो हमने जब सब्ट्रैक्ट किया इसको तो हमें आंसर मिला यहाँ पे फिफ्टी वन। अब फिफ्टी वन तो बहुत ही कम नंबर हो गया ना, सिक्स फोर्टी टू के टेबल में कहीं फिफ्टी वन आने के चांसेस है ही नहीं, राइट, क्योंकि बहुत ही छोटा नंबर है। तो हमने ऊपर से टू को नीचे उतारा तो वो नंबर बन गया फाइव वन टू। टू नीचे उतारने पर भी फाइव वन टू ही बन रहा है, वो भी सिक्स फोर्टी टू से छोटा नंबर है, तो वो भी पॉसिबल नहीं है। तो हमने और एक बार ऊपर से किसी नंबर को नीचे उतारना पड़ेगा। बट जब भी आप कोई भी नंबर को ऊपर से नीचे उतारते हो उस टाइम पे डिवीजन अगर पॉसिबल नहीं होता then you have to to put zero on your quotient area. Okay, आपको क्वोशंट में क्या लगाना है, जीरो। ओके, अब जीरो लगाने के बाद परमिशन लेने के बाद ही हम फाइव को नीचे उतारेंगे। तो अब वो नंबर बन गया फाइव वन टू फाइव। आपको साइड साइड में सिक्स फोर्टी टू का टेबल करते जाना पड़ेगा, क्योंकि आपको सिक्स फोर्टी टू का तो टेबल आता नहीं होगा। तो थ्री जा करो, फोर जा करो, फाइव जा करो, राइट। जो इसके पास पास में नंबर आया जाए उससे आप उसको डिवाइड करो। So six forty two seven जा फोर फोर नाइन फोर। अगर हम एट जा ले रहे हो तो वो ये नंबर से बड़ा हो रहा है, हमें यहाँ पे कैसा नंबर लेना है जो इससे छोटा हो। तो so six forty two seven जा four four nine four. Again हमने यहाँ पे सब्ट्रैक्शन किया तो मुझे मिला six three one. Six three one again छोटा नंबर है, that is the smaller number compare to this number. Okay, six forty two के कंपेरिजन में that is the smallest number. Again हमने सेवन को नीचे उतारा, सो नंबर हमारा बन गया six three one seven. Okay, अब सिक्स थ्री वन सेवन ये बड़ा नंबर हो गया, तो सिक्स फोर्टी टू का टेबल जो आपने साइड में लिखा होगा वहां से देखते जाओ, तो सिक्स फोर्टी टू नाइन जा हमें मिला five seven seven eight. Subtraction करने पर मुझे मिला five three nine. Okay, five three nine that is again smaller number, तो हमने ऊपर से नीचे उतारा जीरो को, that is the last number. Zero सबसे छोटा, सॉरी जीरो सबसे लास्ट नंबर है। ओके, तो हमने उसको नीचे उतारा, सो फाइव थ्री नाइन जीरो एक नंबर बन गया। अगेन हमने सिक्स फोर्टी टू एट जा फाइव वन थ्री सिक्स, ऐसा करने पर लास्ट में जो नंबर बना वो हमें मिला है टू फिफ्टी फोर। अगर यहाँ पे और एक नंबर होता तो हम अगेन उसको यहाँ पे नीचे उतारते, बट अब वहां पे नंबर नहीं, it means यहाँ पे आपका सम कंप्लीट हो गया। आपको जो लास्ट में जो नंबर मिला बचा हुआ that is your reminder. तो हमने यहाँ साइड में लिख लिया divisor, dividend, quotient and your remainder. अब इस एक्सरसाइज में आपको चेक तो नहीं करना है, बट फिर भी मैं आप लोगों को यहाँ पे सिखा रही हूँ how can you check your answer.
Right? So formula for checking your answer is divisor multiply by quotient plus remainder. ऐसा करने पर आपको जो मिलेगा वो मिलेगा डिविडेंड। ओके, यानी कि ये वाला नंबर, अंदर वाला नंबर। तो यहाँ पे देखिए डिवाइजर यानी 642 मल्टीप्लाई बाय क्वोशंट जो हमें ऊपर मिला था 10,000 वाला number and plus remainder that is your 254। So हमने डिवाइजर, यहाँ पे डिवाइजर और क्वोशंट को मल्टीप्लाई किया तो हमें ये नंबर मिला। जो हमें आंसर मिला उसमें हमने प्लस क्या किया, 254। 254 that is your remainder. Okay, तो ये दोनों को प्लस करने पर हमें ये नंबर मिल रहा है यहाँ पे, राइट, 69 lakh thirty two thousand five hundred seventy, that is the same as your dividend. ये दोनों देखो सेम आ गया, it means your answer is correct. तो आप जब करोगे बेटा नोटबुक में तो आपको चेक करना नहीं है इधर, ये सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको सिखाने के लिए बनाया है। ओके, बाकी के जो सम बच रहे हैं वो, वो सारे के सारे सम आप लोगों को अपनी नोटबुक में करने हैं। After all maths is the subject of practice, right? जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना ही कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर होगा। आप ऐसा सोचोगे ओ मैम 15 सम हम कैसे करें, तो आपके पास इनफ टाइम है बेटा, आराम से। अभी तो आपको कुछ काम ही नहीं है घर पे, तो जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना मैथ्स आपका पावरफुल बन जाएगा। Okay, now look at the question number 16। Okay, find the dividend when. यहाँ पे आपको क्या ढूंढना है, डिविडेंड। जब आपका डिवाइजर दिया हुआ हो, क्वोशंट दिया हुआ हो और रिमाइंडर दिया हुआ हो, उस टाइम पे आपका डिविडेंड क्या होगा। सो, यहाँ पे देखिए ये भी मैंने सोल्व करके रखा है। Divisor is equals to 187, quotient is equals to 3078 and remainder is equals to 96। तो हमने अगले ही सबने फॉर्मूला सीख लिया था कि dividend is equals to divisor multiply by quotient plus remainder. Use this formula. Divisor की वैल्यू डालो, क्वोशंट डालो और उसमें प्लस क्या करो, रिमाइंडर। तो ऐसा करने पर आपको यहाँ पे ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन करने पर आपको ये नंबर मिल रहा है, उसमें आप ऐड करो 96 your remainder, so you get the answer that is your dividend. तो फर्स्ट क्वेश्चन का यानी कि क्वेश्चन नंबर 16 का जो आंसर मिलेगा वो आपको ये मिलेगा। ओके, is it clear बच्चों? <clears throat> Fine. So the question number 17 is the same as the question number 16. Okay, so that you have to do as your homework in your notebook. Now question number 18.
Find the quotient and the remainder when the largest seven digit number, largest seven digit number मैंने यहाँ लिख के रखा है। आपको पता है कि लार्जेस्ट सेवन डिजिट नंबर कौन सा है? Seven times nine. Okay, that is your largest seven digit number is divided by the largest three digit number. Largest three digit यानी नाइन नाइन नाइन। तो आपको सेवन टाइम नाइन को डिवाइड कर, किससे करना है? थ्री बार नाइन से। ओके, इज इट क्लियर? तो आपको ये सम भी ऐसे ही अपनी नोटबुक में कंप्लीट करना है। Then question number 19 same as question number 18. Find the quotient and the remainder when the smallest 8 digit number. Okay, यहाँ पे क्या आया बेटा आप लोगों का? स्मॉलेस्ट 8 डिजिट नंबर. तो smallest 8 digit number means 1 के बाद आप यहाँ पे कितने जीरो लगाओगे? 7. ओके, सो 1 के बाद 7 जीरो लगाने पर ये बन गया आपका smallest 8 digit number is divided by the largest 2 digit number. Largest 2 digit number means that is 99. तो ये नंबर को 99 से आपको क्या करना है? डिवाइड करना है। दोनों में रिमाइंडर बचेगा। ओके, दोनों में ही रिमाइंडर बचेगा। तो यहाँ पे हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। ओके, फिर भी आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, you can ask me, but बेटा complete your work, that is very very important and that is compulsory. Okay.